Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम फ़र्स्ट ऑफ नवंबर 2020 की न्यूज़ आर्टिकल और पूरे जो अक्टूबर मंथ में जितने चीज़ें हमने पढ़ी हैं वो कोशिश करेंगे कि उनका हम रिविज़न करें आज, ठीक है? क्योंकि आज संडे है, आज एडिटोरियल्स नहीं आते हैं, तो अक्टूबर 2020 के करंट अफेयर्स और स्टैटिक पार्ट हम डिस्कस करेंगे। और अगर आप कोई मैगजीन्स भी अगर ले रहे हैं तो उसमें भी आपको पता चल जाएगा कि कितनी वैल्यू है डेली न्यूज़पेपर रीडिंग की, आपको काफ़ी हेल्पफुल लगेगा, ठीक है। और जो मैंने ऑल इंडिया रेडियो पे बनाया ना कि किस तरीके से वहाँ से न्यूज़ पढ़ें, उस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उसकी वैल्यू क्योंकि बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ये रिलेवेंट है, हर सिटीज़न ऑफ इंडिया को भी ये सुनना चाहिए, देखना चाहिए और एज ए एस्पिरेंट तो आपको देखना ही चाहिए, ठीक है। दूसरा ये कि अगर आपको PIB पे भी चाहिए कुछ लेक्चर कि PIB से किस तरीके से, क्योंकि यहाँ पे ना काफ़ी सारी न्यूज़ जो होती हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं, है ना, तो यहाँ से किस तरीके से इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हमें एक्सट्रैक्ट करना है वो भी हमको आना चाहिए, है ना। तो अगर उस पर वीडियो बनाना है तो आप मुझे बता सकते हो। तो हम कोशिश करेंगे कि आज रिविज़न कर लेते हैं। देखो आप हमारी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, थर्टीन नोट्स यहाँ पे हैं इन्वायरमेंट के, इकोनॉमी के, then बाकी के जो ट्वेंटी सिक्स और थर्टी फर्स्ट के मैंने नोट इसमें ऐड किया था आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड, ठीक है, current affairs, best article of Indian Express, तो ये सब हम कुछ देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम इंटरनेशनल जो न्यूज़ है ऑर्गेनाइजेशन, इससे बात करते हैं। तो S C O startup forum जो है, ठीक है, ये लॉन्च हुआ twenty seventh of October twenty twenty को। जो S C O trade minister की मीटिंग अभी हमने पढ़ा ना, जस्ट देखो आप इसको लिंक भी कर सकते हो, है ना, सुबह वाला अगर आपने वीडियो देखा है तो उसमें आपको पता चल जाएगा। जो ये minister, trade minister, economy minister की जो मीटिंग हुई है, तो उसके लिए S C O startup forum जो है लॉन्च होगा, ठीक है। The forum will lay the foundation for multilateral cooperation and engagement among the Shanghai Cooperation Organisation, ठीक है। तो ये जो सारे हैं फोरम, ये क्या करेगा, जो कोऑपरेशन के एरियाज हैं उनको आइडेंटिफाई करेगा, launching multiple multiple entrepreneurial activities, जैसे startup showcase through a dedicated virtual platforms, है ना, and mobilizing capital for startup, sharing the best practices, procuring social innovations, है ना। अब जैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसका जो क्रिएशन था वो fifteenth of June two thousand one में अनाउंस हुआ था, ठीक है, Shanghai China, by the Republic of Kazakhstan and People Republic of China and Kyrgyz Republic and Russian Federation and the Tajikistan and Republic of Uzbekistan, ठीक है। तो इसमें आपको पता है कि पाकिस्तान और इंडिया जो है बाद में इसमें ऐड हुए थे, ठीक है। अब जब ये थी फाइव, इसको शंघाई फाइव इसीलिए बोला जाता है, Shanghai five, it was preceded by the Shanghai five mechanism and Shanghai Cooperation Organisation charter जो साइन हुआ था सेंट पीटर्सबर्ग जो था एससीओ के हेड ऑफ स्टेट जो मीटिंग हुई थी 2002 में, तो वहाँ पे हुआ था, ठीक है। एंड फोर्स में उन्नीस सितंबर 2003 से आया था। दो लैंग्वेज है एससीओ की, दो लैंग्वेज कौन सी, एक रशियन और चाइनीज़, ये ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है।
मेन गोल्स की हमें पता ही है। एक जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको चीज़ रखना है, जब अभी हमने हेड्स ऑफ स्टेट काउंसिल पढ़ा था ना, तो ये सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी है एससीओ की, ठीक है। तो ये एक बार मिलते हैं साल में, ठीक है, साल में एक बार मिलते हैं and supreme decision making body है। तो ये डिसीजंस को क्या करते हैं, डिसीजन जो होते हैं और जो गाइडलाइंस होती हैं उनको ये अडॉप्ट करते हैं, सारे जितने भी इंपॉर्टेंट मैटर्स होते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के। Then S C O heads of government council होता है दूसरा, एच जी सी, एक एच एस सी दूसरा एच जी सी। तो ये भी एक साल में मिलते हैं डिस्कशन के लिए। मल्टीलेटरल कोऑपरेशन स्ट्रेटेजी की बात होती है, जो प्रायोरिटी एरियाज होते हैं, economy and other cooperation issue, उसी पे बातचीत होती है, ठीक है। अब इसकी दो परमानेंट बॉडी हैं, ठीक है। दो परमानेंट बॉडी कौन कौन सी है? एस सी ओ सेक्रेटरीट कहाँ पे है? बीजिंग में है, ठीक है, शंघाई में नहीं है ये, कहाँ है? बीजिंग में। And executive committee of regional anti terrorist structure, ठीक है। रैट्स, रैट्स क्या है? रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, ये कहाँ पे? ताशकंद, उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ना ताशकंद, तो यहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। और शंघाई का जो कॉपरेटर है, एस सी, सॉरी हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे? बीजिंग में। एंड तो बस यही आपके लिए अभी जानना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। State for a term of three years, three years के लिए मिलते हैं। और एट मेंबर्स भी बता दिए हमने ऑलरेडी, ठीक है। पाकिस्तान इंडिया को भी उसमें ऐड कर लेना। ऑब्जर्वर स्टेट देख लो कि चार ऑब्जर्वर स्टेट हैं इसके, सिक्स डायलॉग पार्टनर्स है। डायलॉग पार्टनर्स इतना ज़रूरी है, ऑब्जर्वर स्टेट फिर भी हम देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is related to India central dialogue held, ठीक है। तो international G S prelims and G S two international relation से रिलेटेड है। तो सेकंड मीटिंग हुई है of Indian Central Asia dialogue, और ये चेयरमैनशिप किसकी थी? एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, है ना। तो ये है, ये सेंट्रल इंडिया पता है ना आपको, कजाकिस्तान। आप प्लीज़ एक ये काम करना कि Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Tajikistan की कैपिटल और भी लिखना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप कोशिश करना कि आप लिखें इनकी कैपिटल्स और मैप देख के, ठीक है। गूगल पे सर्च किए सेंट्रल जो ये है, ठीक है, सेंट्रल एशिया, और यहाँ पे इनकी जो कैपिटल है वो आप ज़रूर आप अभी सर्च करके पॉज करके वीडियो को लिख दो, ठीक है। तो आपको हमेशा याद रहेगा, कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। ताशकंद हम बता ही चुके हैं उज्बेकिस्तान के। Then Foreign Minister of Central Asian countries welcomed the provision by India of 1 billion US dollar line of credit for priority development projects, ठीक है। तो ये है IT, health care, education, agriculture in the region. तो इन सारे सेक्टर पे बातचीत की जाएगी, कोऑपरेशन होगा। जो हमारे सैनिटरी और एपिडेमियोलॉजिकल सर्विसेज है इंडिया की और जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, ठीक है, कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में, तो उनसे भी हमारा काफ़ी ज़्यादा इसमें कोऑपरेशन पे यहाँ पे होगा, ठीक है। India efforts to modernise the infrastructure of the Chabahar port, Iran, Iran में हम कर रहे हैं ना, मॉडर्नाइज कर रहे हैं चाबहार पोर्ट को, तो इस पे भी फोकस करेंगे, which could be become an important link in trade and transport communication between the markets of Central and South Asia. क्योंकि आपको पता है चाबहार पोर्ट से हम कहाँ के लिए हमारा पूरा रूट ओपन होता है, सेंट्रल एशिया को हमें मतलब एक्सेस मिलती है ना, तो पाकिस्तान से ना होकर हम यहाँ पे मतलब डायरेक्ट जा सकते हैं। India Australia circular economy hackathon, ठीक है, ये भी हुई थी, ठीक है, सेवन्थ एट दिसंबर को होगी, सातवीं से आठवीं दिसंबर को ये होगी India Australia circular economy hackathon. तो ये PIB की न्यूज़ है, ठीक है, कहाँ की न्यूज़ है? PIB की। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि I S क्या है, आई ए सी ई, तो इसमें क्या है कि पहली तो innovation in packaging reducing packaging waste ठीक है, इस पे बातचीत होगी। दूसरा क्या है फ़ूड सप्लाई चेन्स पे होगी कि वेस्ट को अवॉइड करना अवॉइडिंग वेस्ट तीसरा है creating opportunity for plastic waste reduction कि किस तरीके से प्लास्टिक का रिडक्शन किया जाए। And recycle recycling critical energy metals and e waste ठीक है? तो ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हो रही है। अब जो आई ए सी ई है, ठीक है? आई ए सी का जो आइडिया है, ठीक है, वो कहाँ से आया है? आई आई ए सी ए तो फुल फॉर्म याद रख लो ना India Australia circular economy hackathon ठीक है? सेवन्थ और एट दिसंबर को। तो इसका जो आइडिया है, ये कंसीव किया गया था जो वर्चुअल समिट हुई थी जून में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया प्राइम मिनिस्टर के बीच में, ठीक है? तो अब उन्होंने बोला कि हमें कुछ एक्सप्लोर करने चाहिए दोनों की सर्कुलर इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, ठीक है? इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया को। सर्कुलर इकोनॉमी आप सोचोगे क्या होती है? तो ये एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम होता है that aimed at eliminating waste and the continual use of resources ठीक है? कि वेस्ट को एलिमिनेट करने का एम और दूसरा क्या है? यूज़ करो रिसोर्सेज का कंटिन्यूस वे में यूज़ होना चाहिए। तो फोर की थीम्स है इस हैकाथन की, ठीक है? तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे। नेक्स्ट जो न्यूज़ आर्टिकल है that is related to S I A C तो एस I A C को हमने अब पढ़ा है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है? Not for profit international arbitration organisation तो ये फ्यूचर ग्रुप और रिलायंस के बीच में जो डील होनी थी ट्वेंटी फोर करोड़ समथिंग की तो वो क्या था उसमें? यहाँ पे ये आर्बिट्रेशन में कौन गया? अमेज़न ठीक है? तो अमेज़न गया था तो इन्हीं के फेवर में जजमेंट आया था कि जब तक कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो जाता है एटलीस्ट तब तक ये डील को आप यहाँ पे इसका क्लोजर ना करें, है ना? तो commission on international trade law arbitration rule United Nations के अंतर्गत ये आता है। And this order came on a plea from global e commerce giant क्या? अमेजन लेकिन कल हमने ये भी पढ़ा था कि इंडियंस जो कोर्ट हैं, ठीक है, जैसे मुंबई में हमारा आर्बिट्रेशन कोर्ट है या फिर और कोर्ट है तो यहाँ पे एस I A C के जो जजमेंट है सिंगापुर बेस्ड इसकी जजमेंट जो है, वो यहाँ पे एप्लीकेबल इन्फोर्सेबल नहीं है। लेकिन हम इस बॉडी को मतलब रिस्पेक्ट करते हैं तो, तो कुछ टाइम के लिए हम ऐसे मान सकते हैं, लेकिन इन्फोर्सेबल नहीं है, ठीक है। अलग से यहाँ पे आर्बिट्रेशन एक्ट के अंतर्गत यहाँ पे साइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ है इसमें। तो इस बॉडी के बारे में आप ज़रूर इसको ध्यान में रखना। नेक्स्ट जो है ईयू ठीक है? तो ईयू तो आपको पता है बार बार न्यूज़ में रहता ही है यूरोपियन यूनियन। तो यहाँ पे क्या है, फ्रांस ने इनकरेज किया है जितने भी यूरोपियन यूनियन के जो अलाइज हैं कि वो टर्की के अगेंस्ट मेजर लें, क्योंकि टर्की ने क्या स्टेप लिया, उन्होंने बॉयकॉट करना स्टार्ट किया, डिक्लेयर कर दिया कि फ्रेंच के जितने भी गुड्स हैं तो एटलीस्ट इस्लामिक कंट्री में उन गुड्स का क्या हो, बॉयकॉट हो, है ना, बहिष्कार करें। तो ये था टर्किश मेंबरशिप ईयू ने मतलब वार्न किया है कि Turkish membership of European Union bloc is further away than ever in the light of Erdogan remarks, है ना। ब्लॉक भी कर सकते हैं आपकी मेंबरशिप। तो टर्की ने जो था अप्लाई किया था यूरोपियन यूनियन कम्युनिटी के लिए भी 1987 में, उसके बाद फॉर्मल एक्सेशन नेगोशिएशन, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ईयू के बारे में देख लो कि इसमें अब ब्रेग्जिट तो नहीं है, तो अभी एक ग्रुप ऑफ 27 कंट्रीज, मतलब ब्रेग्जिट होने के बाद यूके इससे हट गया है, ठीक है, not being officially formed until 1993, और यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी 1957 में स्टैब्लिश हुई थी, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ट्रीटी ऑफ लिस्बन, और यहाँ पे 2009 में जो इनेक्ट हुई थी और 1993 की जो मॉफ्ट किया गया था European Union following the new Maastricht Treaty also known as Treaty of European Union ठीक है? तो यहाँ से इसको पूरा तरीके से ये बना था यूरोपियन यूनियन ठीक है? तो इसमें यही आपको जानना ज़रूरी था। नेक्स्ट न्यूज़ आर्टिकल है, थोड़ा फास्ट हम देख लेते हैं आईएलओ ठीक है? आईएलओ के बारे में हमने देखा था क्योंकि India gets chairmanship of ILO body after a gap of thirty five years India assume तो यहाँ पे जो है किसको बनाया गया था? अपूर्वा अपूर्वा चंद्रा जो लेबर सेक्रेटरी है, उनको चेयरमैनशिप दी गई है, ठीक है? तो यहाँ पे आईएलओ के बारे में हमने देखा था कि 187 मेंबर स्टेट कंट्रीज़ है यहाँ पे और 193 में से। और ये मतलब एक ऐसा स्ट्रक्चर है जहाँ पे तीनों लोग होते हैं, ठीक है? तीनों लोग कौन? यहाँ पे गवर्नमेंट भी होगी आपकी और एम्प्लॉयर्स भी होंगे और वर्कर्स भी होंगे, ठीक है? ये एकमात्र यूएन की ऐसी एजेंसी है। मोटो क्या है? कि peace is express today as a decent work for all and Geneva Switzerland में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है? तो ये जानना है। यहाँ पे दो इसकी रिपोर्ट भी है world employment and social outlook and global wage report ठीक है? तो ये थोड़ा रिविजन हो रहा है तो इस पर देन यूनाइटेड नेशंस की भी जो बर्थ एनिवर्सरी थी 1945 में फाउंड किया गया था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ़ अक्टूबर को बर्थ एनिवर्सरी होती है है ना? हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो आपको पता है लीग ऑफ़ नेशन का फेलियर हुआ था वर्ल्ड वॉर फ़र्स्ट के बाद, उसके बाद से एक ऐसी बॉडी की मांग की गई कि एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ठीक है? उसके बाद फिर यूनाइटेड नेशंस का गठन हुआ था। यूनाइटेड नेशन चार्टर 1945 ठीक है? कंपोनेंट इसके पता होने चाहिए स्टैटिक में हम पढ़ चुके हैं। General Assembly Security Council Economic and Social Council and Trusteeship Council International Court of Justice and Union Secretary ठीक है? तो ये है। यूएनएससी में आपको पता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी में हम बार बार रिफॉर्मेशन की मांग करते हैं और वहाँ पे फिफ्टीन मेंबर है, ठीक है? फाइव परमानेंट जिनको पी फाइव बोला जाता है एंड टेन कैसे नॉन परमानेंट मेंबर जहाँ पे इंडिया को भी चेयरमैनशिप यहाँ पे मिली हुई है, ठीक है? लेकिन इतना ज़्यादा रेलिवेंट नहीं है क्योंकि आपको उधर पाकिस्तान ने भी हमको सपोर्ट किया था, उसमें चाइना ने भी सपोर्ट किया था तो आपको पता लग सकती है उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है, लेकिन जो परमानेंट मेंबर है उसकी ज़्यादा इंपॉर्टेंस तो वहाँ पर क्या होना चाहिए? रिफॉर्म आने ज़रूरी है। जी ट्वेंटी की हमने बात की थी anti corruption working group meeting तो ये हुई थी, इस वजह से जी ट्वेंटी जो था न्यूज़ में था, ठीक है। अब जी ट्वेंटी जो है ये भी हमने देखा था कि क्या इसका हेडक्वार्टर है कहीं पे तो इसका हेडक्वार्टर कहीं भी नहीं है। ये जी ट्वेंटी क्या है, ये ऑपरेट करता है एज अ फॉरम, ठीक है, एज अ फॉरम ऑपरेट करता है and not as an organisation, ठीक है। तो इस वजह से कहीं पे भी अगर आपको बोल दिया जाए ना कि इसका जिनेवा, स्विट्ज़रलैंड, बीजिंग कहीं पे इसका हेडक्वार्टर है, है ना, तो ये इसमें कंफ्यूज कभी मत होना। Therefore it does not have any permanent secretariat. Origin की बात करें तो 1997 से 1999 में एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, उसके बाद जी सेवन इमर्ज होके आया था, है ना। उसके बाद फिर 2008 में फिर फाइनली जो न्यू कंसेंसस बिल्ड हुआ था जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उस टाइम पे कि एक जी ट्वेंटी लीडर्स उन्होंने फिर मिलना शुरू किया एनुअली, है ना। And one nation holds the chair every year known as the G twenty presidency, ठीक है। One nation holds the chair every year, ठीक है, यही जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है। और अभी सऊदी अरेबिया ने होल्ड्स किया है जी ट्वेंटी की जो होल्ड होस्ट किया था जी ट्वेंटी की जो अभी प्रेसिडेंसी थी, ठीक है। First Arab nation to do so, ये भी इंपॉर्टेंट है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। अब इसकी भी थी टेंथ एनिवर्सरी थी जून 2010 में सेटअप हुआ था टोरंटो समिट में, जो जी ट्वेंटी की टोरंटो समिट हुई थी। एंड there twenty twenty जो मार्क्स है वो टेंथ एनिवर्सरी है, ठीक है? तो इतना याद रखना है और ये इन सारे ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके वर्क करती है, ठीक है? तो जो मेन चीज़ें हैं जहाँ पे आप कंफ्यूज होंगे वो चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। एफ़ ए ओ की भी सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी बताई गई थी, ठीक है? ये नॉट अवेलेबल ऑफलाइन ठीक है, बस ये है कि सिक्सटीन अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी को वर्ल्ड फ़ूड डे भी सेलिब्रेट किया गया था और सेवेंटी फिफ्थ जो डिनोमिनेशन जो एक कॉइन था वो भी प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पे लॉन्च किया था, ठीक है। Then यहाँ पे नेक्स्ट जो ऑर्गेनाइजेशन इन्वायरमेंट से रिलेटेड न्यूज़ देख लेते हैं, प्रोजेक्ट लायन, ठीक है। तो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी, ये थोड़ा अगस्त की हो गई है ना, ये यहाँ से स्टार्ट हुआ था प्रोजेक्ट लायन, तो बस इसके बारे में ये बताना चाहिए। यहाँ पे जो wild life institute of India है along with the Gujarat forest department, तो इन्होंने प्रोजेक्ट लायन का जो प्रपोजल था ये दिया था और इसमें क्या होगा, सिक्स न्यू साइट्स को आइडेंटिफाइड किया था फॉर पॉसिबल लायन रिलोकेशन, ठीक है। तो वो कौन कौन से, यहाँ पे आपको बहुत सारे पार्क और उनकी लोकेशन के बारे में पता चल जाएगा। जैसे महादेव नेशनल पार्क का है, महादेव मध्य प्रदेश, ठीक है। सीता माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी राजस्थान, ठीक है, सीता माता राजस्थान में है। Then Mukundra hills tiger reserve Rajasthan में, देखो सीता माता और मुकुंदरा हिल्स का है राजस्थान में, ठीक है। गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का है मध्य प्रदेश में, गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और माधव नेशनल पार्क का है मध्य प्रदेश में। And Kumbhalgarh wild life sanctuary भी राजस्थान में। तो तीनों जो है राजस्थान की है, सीता माता, मुकुंदरा एंड कुंभलगढ़। जसोर बालाराम अम्बा Ambaji W L wild life sanctuary जो है एडजॉइनिंग लैंडस्केप गुजरात, ठीक है, तो ये है। Then Kuno Palpur wild life sanctuary भी न्यूज़ में थी, इसको प्रोटेक्टेड एरिया है ये मध्य प्रदेश में, ठीक है। That is received in national park status, 2018 में इसको नेशनल पार्क का स्टेटस भी मिला है। कुनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ की है, मध्य प्रदेश की, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। ये 1981 में स्टैब्लिश हुई थी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पे हैं, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। नेक्स्ट टाइफून मोलावे, ठीक है, तो ये इसके बारे में हम बातचीत कर रहे थे, तो ये वियतनाम में ये आया था और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बिल्डिंग्स वगैरह जो थी उनका वो क्रैश हो गई थी, है ना। प्रोन टू नेचुरल डिजास्टर है वियतनाम, क्योंकि यहाँ पे रेनी सीजन भी होता है जून से नवंबर में, with central coastal province commonly impacted but the storms have notably worsen in recent year. तो ये है, ठीक है, ये वियतनाम यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, सॉरी ये क्या है यार, <laughs> ये सही बन के आया है, नो नेटवर्क कनेक्शन। तो टाइफून्स है, है ना, cyclones are known as typhoons in the north west Pacific oceans. North west Pacific ocean में uh, क्या बोलते हैं टाइफून्स। हरिकेन्स कहाँ पे बोलते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ओशन, जो वही वाला रीजन है मैक्सिको और यूएसए वाला है ना। वेली वेली जो है north western Australia, tropical cyclone Indian Ocean region है ना, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। Next tropical cyclone rotate counter clockwise in the northern hemisphere, there are these are measured by the Saffir Simpson hurricane wind scale, ठीक है, तो ये है। नेमिंग कैसे होती है, जो आर एस एम सी है, आर एस एम सी क्या है, रीजनल Specialise meteorological centre Tokyo typhoon centre, ठीक है, ये असाइन करता है। और मोलावे जो है ये फिलीपींस के द्वारा कंट्रीब्यूट किया गया है नाम। Habitat loss of Himalayan brown bear, ठीक है, हैबिटाट लॉस की वजह से ये न्यूज़ में थे। और की पॉइंट्स की बात करें तो स्टडी जो थी इसमें मतलब इनके बारे में बताया गया adaptive spatial planning of protected area network for conserving the Himalayan brown bear, ठीक है। तो ये कैरीड आउट की गई थी कहाँ पे, वेस्टर्न हिमालयाज में, ठीक है। It has predicted 73% decline देखने को मिला है और मिलेगा मतलब of the bears habitat by the year 2050। तो 73% तक ये लोग जो है यहाँ से इंडिया, इंडिया नहीं मतलब जो वेस्टर्न हिमालय है तो वहाँ से ख़त्म हो जाएंगे, है ना। The total habitat loss can make 8 out of 13 P A completely uninhabitable by 2050, ठीक है। तो ये चीज़ है इसमें। Uh, और अगर दूसरी चीज़ हम बात करें कि स्पेशल प्लानिंग क्या होती है, ये एक्टिविटी होती है that centred on making decision relating to the location and distribution of land use activity, है ना। तो ये मॉनिटरिंग करती है चेंजेस में क्लाइमेट की भी और सोशियो इकोनॉमिक सिचुएशन की भी। अगर हिमालयन बोअर, ब्राउन बोअर की हम बात करें तो ये क्या है, सॉरी ब्राउन बेयर की हम बात करें तो नॉर्थ वेस्टर्न और सेंट्रल हिमालय, सेंट्रल हिमालय में जैसे आपका India, Pakistan, Nepal, Tibetan autonomous region, China और भूटान के आते हैं, तो यहाँ पे ये पाए जाते हैं इनकी range. High altitude open valleys and pastures, ठीक है, ये इसका हैबिटाट होता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में है, इनका स्टेटस अगर आएगा क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। साइट्स की लिस्ट में अपेंडिक्स 1 में है और Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल 1 में है। Food omnivorous threat human animal conflict होता है, ठीक है, ये आपको दिख गया। नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is related to Shivalik elephant reserve Uttarakhand, है ना। कल ही हमने डिस्कस किया जस्ट फॉर अ रिविजन कि शिवालिक जो एलिफेंट रिजर्व है उत्तराखंड में है और ये न्यूज़ में था अभी क्योंकि यहाँ पे इसका एक्सपेंशन किया जा रहा था of Dehradun Jolly Grant airport, है ना, सुटेबल यूज़ इसका किया जाए इस वजह से। सेंसिटिव एरिया है, बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है और the area propose for the expansion is a part of Shivalik elephant reserve. ये जो है राजाजी नेशनल पार्क है तो उसी के 10 किलोमीटर रेडियस में आता है, ठीक है। और आपको पता होगा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट भी हुए थे, प्रोटेस्ट मतलब चिपको मूवमेंट हुआ था जब नाइनटीन सेवेंटीज़ में, है ना, जो विलेजर्स थे उन्होंने किया था। और sorry, the expansion will threaten hundreds of species of fauna in Thano near Rajaji National Park and elephant corridor, है ना। तो ये सिस्मिक जो स्टेट है सिस्मिक जोन 4 में भी आते हैं एंड 5 में भी as per the earthquake zoning map, है ना। तो उत्तराखंड में बहुत जल्दी मतलब हमको काफ़ी दिक्कत हो सकती है अगर अर्थक्वेक आएगा यहाँ पे, है ना। तो in a factor that exacerbated 2013 Kedarnath floods endangering countless lives. तो आपको देखा होगा उत्तरकाशी वाला जो अर्थक्वेक है वो देखना कि कितना ज़्यादा ड्रेस्टिक वो था, है ना, उस पर सॉन्ग भी बने, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे हम किस में आते हैं, सिस्मिक जोन, मतलब बिल्कुल डेंजर जोन में ही आते हैं उत्तराखंड, दिल्ली भी आता है। It's a programme taken, taken up by the ministry of road transport and highways, ठीक है। तो इस इनके द्वारा ये स्टार्ट हुआ। चार धाम आपको बताना, केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री, ये उत्तराखंड में चार धाम प्रोजेक्ट। शिवालिक एलिफेंट रिजर्व की हम बात करें तो 2002 में ये नोटिफाइड किया गया था प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत, ठीक है। और 1992 में जो प्रोजेक्ट एलिफेंट था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के तहत वो लॉन्च हुआ था, ठीक है, हैबिटेट को करना। किंसोरा बारकोट एलिफेंट कॉरिडोर भी यहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है। इंडियन एलिफेंट कर्नाटका में जो है हाईएस्ट पॉपुलेशन है एलिफेंट्स की, शेड्यूल वन में ये आते हैं, ठीक है, 1972 के, तो इतना बहुत है। इंडेंजर्ड में आई यू सी एन की जो रेड लिस्ट है उसमें किस में आते हैं, इंडेंजर्ड में। राजाजी नेशनल पार्क भी यहीं पे ही है, एट ट्वेंटी स्क्वायर किलोमीटर्स का है, हरिद्वार के जो फुट हिल्स हैं शिवालिक रेंज, तो वहाँ पे ये है, है ना। After the famous freedom fighter C Rajagopalachari popularly known as Rajaji, है ना, तो इन्हीं के नाम पे राजाजी पड़ा है, है ना, तो ये भी पता होना चाहिए। राजाजी, मोतीचूर एंड चीला, तो ये सारे एमिलगेटेड हो गए थे लार्ज प्रोटेक्टेड एरिया, उसके बाद 1983 में राजाजी नेशनल पार्क बना था, ठीक है। तो उत्तराखंड पीसीएस भी अभी आएगा, अभी उसका नोटिफिकेशन भी जल्दी आएगा, इस बार बोल रहे हैं कि आएगा। It was declared a tiger reserve in 2015, ठीक है, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। And other protected areas in Uttarakhand, Jim Corbett National Park, first national park in of India, है ना, एशिया का लार्जेस्ट भी है। Jim Corbett National Park first Asia national park of India. Valley of Flowers National Park Chamoli में है। Nanda Devi National Park which together UNESCO World Heritage Site, है ना। Govind Pashu Vihar National Park sanctuary, तो ये भी है। गंगोत्री नेशनल पार्क है, नंदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमेशा न्यूज़ में रहती हैं, इसलिए ध्यान से सुनो आप, ठीक है, ये सारी चीज़ें। Wildlife Institute of India to conduct study on olive ridley turtles. ये रिकॉर्ड हो रहा है या नहीं हो रहा है पता नहीं, शायद कुछ आधा नहीं हुआ है शायद रिकॉर्ड, पर यहाँ से देख लेते हैं। Wildlife Institute of India conduct करेगा स्टडी ऑलिव रिडले टर्टल्स में। ये हिंदू की बहुत फेवरेट न्यूज़ रहती है, ठीक है। तो की फैक्ट यही है कि ऑलिव रिडले टर्टल्स हैं smallest and most abundant of all sea turtles found in the world and inhabit warm water of the Pacific, Atlantic and Indian oceans, ठीक है। तो कहाँ पे रहते हैं, यहाँ पे रहते हैं, और इन लोकेशंस पे स्मॉलेस्ट एंड सी टर्टल्स होते हैं, है ना। And the Kemp's ridley turtles जो है इनके कजिन बोला जाता है इनको, are best known for their unique mass nesting called अरी अरीबाड़ा, ठीक है, अरीबाड़ा इसको बोलते हैं, जहाँ पे मास नेस्टिंग होती है ना, एक साथ ये लोग आते हैं। And where thousands of females come together on the same beach to lay eggs, okay. Rushikulya Rokhri coast जो है in the Ganjam district of Orissa, ठीक है, तो यहाँ पे गहिर माथा बीच है and the mouth of the Devi river are the major nesting sites in Orissa, ठीक है। तो ये हमको पता चल गया सारी चीज़ें उड़ीसा में है, ठीक है, देवीर माथा, देवी रिवर और गहिर माथा, है ना। Wildlife Institute of India की बात करें तो 1982 में स्टैब्लिश हुआ था, वहीं से मैंने ये कंटेंट लिया है, sorry. And of India is an internationally acclaimed institution which offers training program, academic courses and advisory in wildlife research and management, ठीक है। तो इसको अभी पता था कि सेंट्रल जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट हटा रही है इन सारे इंस्टीट्यूट को, ताकि मतलब इनकी जो फंडिंग वगैरह है वो भी बंद हो जाएगी, है ना, मतलब ये courses. World Fish Migration Day 2020 को सेलिब्रेट किया गया था twenty third and twenty fourth of October को, वर्ल्ड फिश माइग्रेशन डे, ठीक है, World Fish Migration Day twenty third and twenty fourth of October को सेलिब्रेट किया गया था रुद्रप्रयाग में, ठीक है। अलकनंदा और मंदाकिनी का जो कॉन्फ्लुएंस होता है रिवर्स का, वहाँ पे ये किया गया था, है ना, उसको क्या बोला जाता है, रुद्रप्रयाग।
Then I M D N L M F F G S, तो ये भी न्यूज़ में थे। I am D का पता है कि आपको 1875 में ये फॉर्म हुई थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत आती है, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और रीजनल स्पेशलाइज मेट्रोलॉजिकल सेंटर भी है इसके, है ना। और मेन जो है यहाँ पे I am D ने लॉन्च किया था गाइडेंस, है ना, Indian Express की ये न्यूज़ थी, ये देखो system for South Asia to tackle flash flood, है ना। तो flash flood guidance system to help disaster management teams and government. तो इसमें जो इंडिया, भूटान, पाकिस्तान इसमें नहीं है, ठीक है, पाकिस्तान को हम ये सारी चीज़ें नहीं देंगे। तो India, Bhutan, Sri Lanka, Bangladesh and Nepal will share their hydrological and meteorological data to help forecast flash floods, है ना। India national disaster management authority ने ऐसा बोला है, है ना, to have partnered in the system और N D M A and national water commission, ये सब इसमें बने हैं ना। तो अब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का स्टैटिक्स भी था, इन्होंने सजेस्ट किया था कि 5000 लोगों की जान जो है एनुअली किस लिए जा, किससे जाती है, फ्लैश फ्लड्स के कारण। Despite such high mortality there is no robust forecasting और warning system for flash floods India. तो हमने ये I am D ने लॉन्च कर दिया है ये <clears throat> flash flood जो है, है ना, और India first of its kind flash flood guidance system. तो ये कंट्रीज देख लो, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल एंड श्रीलंका, ओके। और दूसरा क्या है, फ्लैश फ्लड होते ही क्या है, तो they are highly localised events of short duration, ठीक है, highly localised events of short duration थोड़ी देर के लिए होते हैं, with a very high peak and usually have less than six hours between the occurrence of the rainfall and peak flood, है ना। तो ये मतलब एक तरह से प्रोवाइड कर देगा पहले एडवांस छः से बारह घंटे पहले कि जो वाटर शेड लेवल है वो कितना है, कितना रेजोल्यूशन है, है ना, फ्लैश फ्लड के बारे में इन सारी कंट्रीज़ को, India, Nepal, Bhutan, Bangladesh and Sri Lanka. Next news, ordinance for setting up commission to manage NCR air quality. तो ये भी हमने अभी रिसेंटली डिस्कस किया है कि panel for Delhi air role and powers what's new, है ना, ये सारा हमने बहुत ही अच्छा आर्टिकल डिस्कस किया है, इसको आप देख सकते हो, अ, परसों के न्यूज़ आर्टिकल में, है ना, अ, कि किस तरीके से क्या-क्या चैलेंजेस इसमें आएँगे। तो ये भी हमने किया on way out EPCA list what remains starting with curbing crop burning, है ना। तो ईपीसीए के बारे में भी हमने देखा था कि उसका क्या रोल रहा है अभी तक का, environment pollution and prevention and control authority India, है ना, सुपरसीड करेगा जो कमीशन आएगा, इनकी जो स्टेट अथॉरिटीज़ की जैसे C P C B, E P C A के पार है वो एक तरह से डिजॉल्व हो जाएँगे, है ना। और इसमें जो है ईपीसीए ने ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान जो थे, है ना, वो लाए थे। सीएनजी भी स्टार्ट इन्हीं के द्वारा हुआ था सजेशन पे 1998 में, है ना, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्लीट है उसको मतलब ज़्यादा फोकस किया गया था उसमें सीएनजी का। Then EPCR also recommended building two bypass to move traffic, और जनरेटर्स वगैरह जो है इनका मतलब स्टबल बर्निंग होती है तो डीजल जनरेटर यूज़ करना। Problem also arouses because unlike the new commission, EPCA did not have complete authority over state and their bodies, है ना। तो स्टैटरी बॉडी नहीं थी, अभी ये जो होगी स्टैटरी बॉडी होगी, है ना, तो इसको more powerful more representative body ये होगी जो नई, नया कमीशन होगा, है ना। और इनको वैसे ध्वनि प्रदूषण जो साउंड पोल्यूशन होता है उसके <clears throat> उसकी भी अथॉरिटी थी, लेकिन एयर पोल्यूशन पे ही ज़्यादा मतलब यही बोला कि इफेक्टिवली ये ज़्यादा काम नहीं कर पाए उस पर भी।
Then ये सब हमने देख लिया, ठीक है। चेयरपर्सन जो इसका होगा प्रपोज कमीशन का, to be chaired by a government official and the rank of secretary of chief secretary. It will be a permanent body and will have twenty members. बीस सदस्य होंगे, परमानेंट मेंबर होंगे ये, ठीक है। अब मेंबर्स इंक्लूड ये सब आप देख सकते हो, है ना। रिप्रेजेंटेटिव होगा secretary of M O E F, five secretary level officers होंगे, है ना। और रिप्रेजेंटेटिव सी पी सी बी से, इसरो से भी होंगे, एयर पोल्यूशन एक्सपर्ट्स भी होंगे, थ्री रिप्रेजेंटेटिव होंगे N G O, non government organisation से, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एसोसिएट मेंबर्स भी होंगे जो वेरियस अदर मिनिस्ट्री से होंगे, जिसमें एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री होगी, petroleum, power, road transport, highways, housing, urban affairs, commerce, industry, यहाँ से। Commission will be a statutory authority. Commission will supersede bodies such as central and state pollution control boards of Delhi, Punjab, Haryana, UP, Rajasthan, ठीक है। तो ये पांच स्टेट है इसमें, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी, राजस्थान, इनकी जो अथॉरिटीज़ हैं, इनके जो यहाँ पे पोल्यूशन बोर्ड बने हुए हैं, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, तो इसको ये सुपरसीड करेगी। It will have the powers to issue direction of these government on issues pertaining to air pollution है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। And we are already had E P C A was it not sufficient, तो ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि ये स्टैचुरी बॉडी नहीं है और ये पोल्यूशन का मतलब which has been looking at the cases, legitimacy नहीं थी इसके, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं ई पी सी ए के। सुप्रीम कोर्ट मैंडेटेड ये अथॉरिटी थी। Then air quality, C P C B, E P C B, Safar, N A M P, green app, ये सब हमने देखे थे। यहाँ पे हम ग्रीन ऐप और एन ए एम पी के बारे में देख लेते हैं बहुत बार, क्योंकि हम ये अपने न्यूज़ आर्टिकल में डिस्कस करते रहते हैं। तो ग्रीन ऐप क्या था? It is an app launched by Delhi government recently और ये इन्वॉल्व करेगी सिटीज़न का पार्टिसिपेशन, ठीक है, कि वो टाइमली एक्शन ले गवर्नमेंट के, जो किस तरीके से गवर्नमेंट क्या कर रही है, पोल्यूशन से फाइट कर रही है ना। तो ऐप इनेबल करेगी, सिटीज़न रजिस्टर कर सकते हैं शिकायतें, कंप्लेन आप यहाँ पे दर्ज कर सकते हो अपनी शिकायतें, and report pollution sources and violations of anti pollution norms, कि कहाँ से मतलब ये पोल्यूशन आ रहा है उसको भी रिपोर्ट कर सकते हो, है ना। जो एंटी पोल्यूशन नॉर्म्स है उसका वायलेशन अगर हो रहा है तो वो सारी चीज़ें भी कर सकते हो। फोटो आप ले सकते हो, फोटो खींच के वीडियो वगैरह ऑडियो जो है वो क्या कर सकते हो, जैसे गार्बेज बर्निंग कहीं पे हो रहा है, इंडस्ट्री पोल्यूशन हो रहा है, कंस्ट्रक्शन डस्ट है, तो उनको अपलोड कर सकते हो उस ऐप पे, ठीक है। Dashboard to monitor air quality of Indian city, तो ये भी था। National ambient air quality standard N A Q S which comes under the national air quality monitoring programme N A M P, है ना। तो इसमें मतलब यही बोला गया था कि न्यू डैशबोर्ड लॉन्च किया जाएगा इसके लिए। एंड कब ये लॉन्च हुआ था? दस जनवरी 2019 को नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम में, है ना। एयर पोल्यूशन जो 122 सिटीज़ में है उसको टैकल करने के लिए। Government green lights green fire cracker this year, तो दिवाली आने वाली है, एटलीस्ट पता होना चाहिए कि जो हमें वो बहुत सारी सतरंगी जो लाइटें दिखती है ना जब हम पटाखे वगैरह जलाते हैं क्रैकर्स, तो वो क्या क्या उसमें कौन कौन से केमिकल्स की वजह से होता है, तो यहाँ पे वो भी देखेंगे। अभी ये क्या है, गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था schedule to launch anti fire cracker campaign on November third, ठीक है। तो ये न्यूज़ में आएगा बहुत बार, इसलिए अभी देख लो आप। Now only green fire crackers can be manufactured, sold and used in the national capital, ठीक है। तो केवल ग्रीन फायर क्रैकर्स मैन्युफैक्चर होंगे, सोल्ड होंगे और नेशनल कैपिटल में यूज होंगे।
बैन ऑन फायरवर्क्स कब से हुआ था? 2018 से एंड 2019 में, वहाँ से ओनली ग्रीन क्रैकर्स की शुरुआत हुई, ठीक है। उसके बाद ये था what green crackers, green fire crackers because they have a chemical formulation. इनका केमिकल फॉर्मुलेशन होता है that produces water water molecules which सबसे substantially reduces emission level and absorb dust. They are the crackers with reduced emission and decibel level, ठीक है। बेनिफिट्स भी इसके यही है कि जितने भी पर्टिकुलेट मैटर्स और हार्मफुल गैसेस होते हैं उनका रिडक्शन होता है, जैसे नाइट्रस ऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड है ना, thirty to thirty five percent reduction होता है। चीपर होते हैं मैन्युफैक्चरर्स के लिए भी और मैन्युफैक्चरर्स को भी इसमें कोई ऐसी फैसिलिटी उनकी चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। What give colour to the fire crackers, जैसे रेड जो कलर हमको दिखता है ना तो वो उसमें स्टोर्नेटम सॉल्ट्स होता है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। ऑरेंज जो हमें कलर दिखता है calcium salt, yellow sodium salt, green barium salt, इसमें नाइट्रो नाइट्रेट्स और कार्बोनेट्स, क्लोराइड्स है ना, क्लोरेट्स, ये सब चीज़ें रहती हैं। Blue copper salt, purple combination of copper strontium compounds, white the burning metals like magnesium, aluminium, titanium, ठीक है, ये होती है। Two new Ramsar sites in India, तो ये भी हमने देख ली थी कि कबर कबरताल वेटलैंड बिहार और असन कंजर्वेशन जो है कहाँ पे, रामसर साइट उत्तराखंड में, ठीक है। तो ये भी है बेगूसराय बिहार में असन जो है ये पहली ऐसी साइट बन गई है रामसर साइट उत्तराखंड की, ठीक है, उत्तराखंड की असन जो कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट था, 1971 में रामसर साइट जो है, रामसर एक जगह है तो वहाँ से ये स्टार्ट हुआ था, है ना। और बाकी तो ये सब हम हिमालयन बेयर के बारे में हम देख चुके हैं। इकोनॉमी से रिलेटेड देखते थे। Rationalisation of autonomous institution twenty October twenty twenty की न्यूज़ थी। तो यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उन्होंने रिकमेंड किया था कि ये सारे जो है इनको डिसंगेज करना होगा, ministry of environment forest and climate change को डिसंगेज करना होगा फ्रॉम फाइव ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन, है ना, जो इनके अंतर्गत काम कर रहे हैं। और reducing the sixteen autonomous region को सिक्सटीन से कितना कर देना है ऑर्गेनाइजेशन को, नौ ही करें, है ना, तो इनको इस तरीके से रिडक्शन करना है। तो ये सारे थे। और ये किसके अंतर्गत बोल रहे हैं, prescribed under twenty twenty nine two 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 nine of general financial rule two thousand seventeen, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, रिकमेंडेशन ऑफ ये सब है। एक तो world wild life institute of India है, है ना, disengagement from the and Indian Institute of Forest Management Bhopal, plywood industry research, तो ये भी हमने अपने आर्टिकल में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं न्यूज़, तो आपको जस्ट ब्रीफली मैंने आइडिया देने के लिए, रिविजन करने के लिए इतना बहुत है, ठीक है। तो ये सब और बाकी की ये सारी तो पता होनी चाहिए, स्टैट्यूटरी बॉडीज़ है, central pollution control board, central zoo authority and national N T C A and national biodiversity authority, ठीक है। नेक्स्ट जो है N P C national productivity council, तो ये भी जो था नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल ने एक्रेडिशन दिया था, ठीक है, national accreditation board of certificate body and quality council of India for undertaking inspection and audit work, है ना, जो फूड सेफ्टी ऑडिट होते हैं और साइंटिफिक स्टोरेज किस तरीके से किया जाए, जो कृषि उत्पाद होते हैं एग्रीकल्चर प्रोडक्ट उनका, ठीक है। तो ये वैलिड है तीन सालों के लिए और बस यही इम्पोर्टेंट है इसमें, ठीक है। तो ये जो है थर्ड पार्टी ऑडिट होगा फ़ूड बिजनेस ऑपरेटर्स का इंक्लूडिंग फ़ूड स्टोरेज वो वेयर हाउस है ना as per the food safety standard regulation 2018 का जो एफ ए सी आई अगर हम एन पी सी की बात करें तो ministry of commerce and industry के अंतर्गत आती है, जो 1958 में इस्टेब्लिश हुई थी, ठीक है। और इसमें Tokyo based Asian productivity organisation से कॉन्स्टिट्यूट हुई थी इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है which government of India founded member ठीक है। तो ए पी ओ का भी हम फाउंडेड मेंबर है। तो national productivity council 1958, ministry of commerce and industry. Credit default swap जो था ये न्यूज़ में था, it's an example of a credit derivative transaction where credit protection is bought and sold, ठीक है। तो यही इसमें जानना जरूरी है। कोर सेक्टर के बारे में हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, कौन कौन से होते हैं, बस यहाँ पे देख लो। Coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertiliser, steel, cement and electricities, ठीक है। और बेस ईयर भी 2011 2012 है ना, तो ये सब चीज़ें हैं इसमें। कोर सेक्टर इंडस्ट्री में श्रिंक देखने को मिल रहा है, ये हमने पढ़ा था। Then C P I के बारे में पढ़ा था, C P I consumer price index के बारे में हमने देखा था, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा जारी होता है। और अभी जो न्यूज़ में क्या था, मेन न्यूज़ में ये था कि ministry of labour and employment ने रिलीज़ किया new series consumer price index for industrial workers, ठीक है। इंडस्ट्रियल वर्कर की जो है इसमें बेस ईयर को चेंज कर दिया गया है, 2016 कर दिया गया है, 2001 था इसमें बेस ईयर, इससे 2016 कर दिया गया है ना, क्योंकि तब से लेके अब तक बहुत सारी चीज़ें हो गई है ना। 2001 में जो चीज़ थी वो आज नहीं है, सारी कंजम्पशन पैटर्न, सारी चीज़ें हमारी चेंज हो रही है, तो उस वजह से ये सब चेंज किया गया है। और नेक्स्ट देख लेते हैं हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में कुछ है तो एस सी ओ स्टार्टअप फोरम हमने देख लिया है, इंडिया सेंटर, ये तो हम सब सब देख ही लिया है। अभी ये माउंट गिरनार न्यूज़ में था, माउंट गिरनार, ठीक है। तो Lord Dattatreya perform penance at the top of the hill, also kshetra where twenty second Tirthankar Lord name Neminath जो है, इन्होंने यहाँ पे निर्वाणा प्राप्त किया था, located near Junagadh in Junagadh district. ठीक है, न्यूज़ में इसीलिए था क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने इसे लॉन्च किया था। अभी जो 2.3 किलोमीटर लॉन्ग रोपवे प्रोजेक्ट है was recently launch by prime minister Mount Girnar in Junagadh city, ठीक है। तो जो रोपवे प्रोजेक्ट है उसको एशिया का लॉन्गेस्ट टेम्पल रोपवे बोला जा रहा है and ropeway has been developed by Usha Berco limited at an investment of 130 crore, okay. Next जो न्यूज़ है आर्ट एंड कल्चर में देख लेते हैं अगर कुछ है इंपॉर्टेंट। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से भीमा कोरेगांव से रिलेटेड है, तो बस यही याद रखना है कि इसको विक्ट्री पिलर भी बोला जाता है, रण स्तंभ in Bhima Koregaon village, Pune district of Maharashtra, celebrate मतलब टू हंड्रेड सेकेंड एनिवर्सरी थी भीमा कोरेगांव। इस पर एक एडिटोरियल आया था, तब हमने डिस्कस किया था, है ना। तो भीमा कोरेगांव बैटल में बस आपको ये याद रखना है कि ये कब हुआ था, एक तो 1818 में हुआ था बैटल, 1818, और ये मराठा और जो वो थे Peshwa forces and the British, उनके साथ ये हुआ था, है ना। मेनली जो दलित सोल्जर्स थे उन्होंने क्या किया था, ब्रिटिश आर्मी में वो शामिल हो गए थे ना, और अपर कास्ट जो डोमिनेट पेशवा आर्मी में आर्मी थी तो उनके साथ उन्होंने लड़ा था। तो ब्रिटिश ने जो था डिफीट कर दिया था पेशवा को, तो इस वजह से दलितों की एक तरह से जीत यहाँ पे बोली गई थी। परंपरा सीरीज जो है नेशनल फेस्टिवल म्यूजिक डांस है, एनुअल परंपरा सीरीज नाट्य तरंगिनी के द्वारा यूनाइटेड नेशन के साथ पार्टनरशिप करके ये शुरू हुई है। कूजी मुजरिस बाइनल ये भी हमने देखा, फिफ्थ एडिशन इसका हुआ था, है ना।
एंड यही इंपॉर्टेंट है लाइफ ऑफ मिनिएचर के बारे में हमने देखा था कि किसके द्वारा National Museum and New Delhi Ministry of Culture, Google Arts and Culture. Garba जो था गुजरात का होता है, गरबा डीप है ना, ये भी था, which is an earthen pot with holes है ना, तो ये भी है dance performance. Then art and culture ये तो हमने वैसे पढ़े थे, और बाकी क्या है न्यूज़ में यहाँ पे हमें साइंस एंड टेक की देख लेते हैं। साइंस एंड टेक की क्या है, water on the moon, ISRO N S I L के बारे में हमने पढ़ा था, I G M D P Nag, Osiris Rex asteroid sample है ना, और न्यू शेफर्ड के बारे में भी हमने पढ़ा था, रॉकेट सिस्टम। और देख लेते हैं क्या क्या पढ़ा था हमने। Power scheme for women scientist जो है, ये पावर की full form मतलब promoting opportunity for women in exploratory research. It is a scheme to mitigate gender disparity in science and engineering research funding in various S T programme, science and tech के प्रोग्राम, ठीक है। तो जो किसके द्वारा किया गया लॉन्च, सर्व के द्वारा। सर्व एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो department of science and technology के अंतर्गत है। सर्व मतलब science and engineering research board, ठीक है। It will have two components, SERB power fellowship and SERB power research grants, तो ये है इसमें। नेक्स्ट यहाँ पे वाटर ऑन द मून, तो ये भी हमने देखा था यहाँ पे। तो मॉलिक्यूल्स है वाटर के डिस्कवर्ड हुए हैं कैल्विस क्रेटर पे, ठीक है, in the moon southern hemisphere, moon के सदर्न हेमिस्फीयर पे ये है। It is the first time water has been detected on the sunlit side है ना, showing it is restricted in shadow region. तो सोफिया जो है, नासा का जो सोफिया है, यानी कि stratospheric observatory for infrared astronomy, तो इसने ये कन्फर्म किया है, ठीक है, तो ये भी पता होना चाहिए। और सोफिया के बारे में मॉडिफाइड किया गया था Boeing seven four seven S P jetliner that flies at altitude forty five up to forty five thousand feet है, ठीक है। ज्वाइंट प्रोजेक्ट है नासा का और जर्मन एयर स्पेस सेंटर का, ठीक है, सोफिया, तो ये इंपॉर्टेंट है। Chandrayaan and one and water discovery के बारे में पता होना चाहिए। एम पी थ्री के बारे में हमने पढ़ा था, मून माइनोलॉजी मैपर, तो ये सारे Indian Express में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आप रेगुलरली न्यूज़ आर्टिकल को सुनोगे तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा रिविजन करना, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट की टेस्टमनी ऑफ सेक्सुअल असॉल्ट, तो ये भी हम देख ही चुके हैं ऑलरेडी। ऑपरेशन मेरी सहेली, ठीक है, तो मेरी सहेली इनिशिएटिव किसका है, इंडियन रेलवेज़ का। ये फोकस करेगा action on security of women, ठीक है, रेलवे में आरपीएफ का इनिशिएटिव है ये, रेलवे फोर्स का, पुलिस फोर्स का। Strategy of the entails interaction with lady passenger, है ना, ट्रैवलिंग जो कर रही हैं यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे सी वी सी है ना, विजिलेंस अवेयरनेस वीक है, विजिलेंस अवेयरनेस वीक 2020, ये ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर से ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर। तो इसकी मिनिस्ट्री देख लो, ministry of personnel public grievances है, सतर्क भारत समृद्ध भारत, सतर्क भारत समृद्ध भारत, ठीक है, theme. And central bureau of investigation is hosting, CBI host कर रहा है national conference on vigilance and anti corruption, ठीक है। एम यही है कि इंटरनल प्रोसेस है उसको इम्प्रूवमेंट करना, टाइम बाउंड डिस्पोजल होना चाहिए वर्क का, and systematic improvement leveraging technology, ठीक है। तो ट्रांसपेरेंट करना है इस प्रोसेस को पूरा। सीवीसी के बारे में देखें तो ये जो थी एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन के थ्रू ये क्रिएट की गई थी। संथानाम कमेटी आपने सुनी होगी ना, संथानाम कमेटी, ठीक है, भ्रष्टाचार के लिए बनी थी 1964 में, but was confirmed Conferred with statutory status. तो 2003 में इसको क्या मिला था? सीवीसी को स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला था, ठीक है। Submits its report to president of India, president of India को अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है। और कंपोजिशन इसमें सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर होते हैं अलॉन्ग टू विजिलेंस कमिश्नर, ठीक है। इनके जो अपॉइंटमेंट होते हैं वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ही होते हैं। किसकी रिकमेंडेशन पे? कमेटी की रिकमेंडेशन पे। उस कमेटी पे कौन कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होते हैं, यूनियन होम मिनिस्टर होते हैं एंड लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं लोकसभा के, ठीक है। If there is no Lok Sabha के जो अपोजिशन होते हैं वो नहीं होते, then the leader of the single largest opposition party in Lok Sabha, ठीक है। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो होती है, टर्म चार से चार साल होता है, पिचहत्तर पैंसठ साल है ना, जो भी पहले पूरा हो। रिमूवल की बात करें तो ये केवल प्रेसिडेंट के ऑर्डर पे रिमूव होते हैं, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी अगर आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट ये प्रूव हो जाती है, ठीक है, तो ये रेफरेंस कर सकते हैं। अब ये बताओ आप, when was the central chair vigilance commission setup, ठीक है, ninety four, ninety five, nineteen sixty four, eighty five. तो अगर आप सही से डिस्कशन सुना है तो आप एक ही बार में बिना स्क्रॉल किए, मतलब बिना बैक किए आप आंसर दे दोगे। Who of the following is not part of the committee to the select CVC, कौन कौन से इसमें मेंबर नहीं होते? Home minister, leader of opposition in Lok Sabha and prime minister of India, leader of opposition in the Rajya Sabha, ठीक है। तो ये बताना है कि कौन सा इसमें नहीं होता है। Where is the headquarter of CVC? Mumbai में, कोलकाता में, न्यू दिल्ली में, बेंगलुरु में, ठीक है। तो प्लीज़ ये आंसर आप ज़रूर दीजिए। एंड ये हमारा रिविजन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, है ना। तो आपको आई होप ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड लाइक करें and have a nice nice Sunday ahead. Thank you.